तो दोस्तो जैसा कि हम सभी जानते वन प्लस के स्मार्टफोन काफी बढ़िया लुक और अच्छे स्टॉक युई के साथ में आते हैं तो अगर आप यहाँ पर वन प्लस के फैन है और आपको वन प्लस की तरफ से कोई अच्छा फोन लेना है तो आज की इस वीडियो में मैं आपके लेकर आचुका हूँ ऐसे चार स्मार्टफोन तो दोस्तों ये वीडियो आप सभी के लिए बहुत ही जादा हेल्फूल होने वाली है उन्ही यूजर्स की जिनका बजट बहुत कम है लेकिन उन्हें वन प्लस का फोन लेना है तो आप यहाँ पर देख सकते हैं वन प्लस का नॉट सी E2 लाइट 5G जो कि आपके लिए डेफिनेटली एक कमाल का उप्शन है आपको पूरी तरह से प्लस्टिक बिल्ड पर मिलता है बिल्ड क्वाल्टी काफी अच्छी है और डिसाइन भी आपको यहाँ पर काफी अच्छा दिया गया है साथ ही फोन के अदर आपको मिलती है 6.59 इंचेस के Full HD प्लस वाली IPS LCD पैनल कॉर्णी गोरिला ग्लास का प्रडिक्शन पास्तो नीट्स की ब्राइटनेस 120 हर्ट्स की रिफ्रेश एट और 240 हर्ट्स की टस्ट सैंपली ग्रेट डिस्प्ले क्वाल्टी बजेट की साबसे आपको यहाँ पर अच्छी दी गई है क्यामरास की बात करें तो फ्रेंट और बैक कैमरा से आप यहाँ पर फुल HD की वीडियो रिकाडिंग कर सकेंगे अप्टू 30 fps चलिए परफॉर्मिस की बात करेंगे गाईस तो फोन के अदर आपको मिलता है 6NM-based Qualcomm Snapdragon 695 का चिपसेट जो कि इस बजट के अंदर आने वाला एक काफी अच्छा चिपसेट है आपको यहाँ पर काफी अच्छी परफॉर्मिस निकाल कर देता है और दोस्तों यह स्मार्टफोन उन्दितु पर लगब 5 लाग के आसपा स्कोर भी कर जाता है तो परफॉर्मिस में आपको यहाँ पर कोई शिकायत ने आती है वैसे फोन के अदर LPDDR4S की RAM और UFS 2.2 आला स्टोरेज भी आपको दिया गया है पाउराउस की बात करें तो बैकसाइड में आपको यहाँ पर 5000 मिच की बैक्टरी मिलती है जहाँ पर 33W Charging को फोन सपोर्ट करता है Charger Box के अंदर और Charging के लिए Type-C वाली पोर्ट भी दी गई है कुछ अदर फीचर्स की बात कर लें तो Side-Mounted Fingerprint Sensor 3.5mm का Jack Single Bottom Firing Speakers Hybrid Card का Option और यह फोन आता है Android 12 पर लेकिन Android 13 का अपड़ेट आपको इस फोन के अंदर डेफिनेटली और बहुत जल देखने को मिल जाएगा और आपको यहाँ पर 5 5G बैंड का सपोर्ट भी देखने को मिल जाता है तो भाई अगर आप यहाँ पर OnePlus की फैन है और आपको यहाँ पर अच्छे क्यामरा से अच्छी परफार्मेस जीए तो आप इस फोन की तरब देख सकते हैं बात करें प्राइसिंग की तो 6 और 128 के रिए आपको यहाँ पर लगबग 19,000 रुपे पे करने पड़ेंगे बर दोस्तों बैंक आफ़र्स के साथ में यह स्मार्टफोन अराउंड 18,000 रुपेस की प्राइस पर आपको इजिली मिल जाता है और गाइस इस लिस्ट का जो अगला फोन यार वो है यहाँ पर OnePlus का Nord CE3 Lite जो कि दोस्तों अभी रिसेंट्री लॉंच के आगया है और बात करें इस फोन की यह फोन आपको प्लास्टिक बिल्ड पर मिलेगा पर दोस्तों बिल्ड क्वाल्टी और डिजाइन दोनों ही फोन के यहाँ पर बहुत ही ओसम दिये गये है वहीं पर डिस्प्ले की बात कर लें तो 6.72 इंचेस की Full HD Plus वाली IPS LCD पैनल लगी हुई है Corning Gorilla Glass का protection दिया गया है 680 इनिट्स की peak brightness मिलती है 120 Hz की high refresh rate और 240 Hz की touch sampling rate So display quality अच्छी भी है और बड़ी भी दी गई है तो display से आपको यहाँ पर कोई दिक्कत नहीं आती Cameras की बात करें तो back side भी आपको triple cameras मिल जाते है Main camera है 108 megapixel का 2 megapixel का macro, 2 megapixel का depth और 16 megapixel का selfie snapper Camera setup phone का यहाँ पर अच्छा दिया गया है और आपको बता दू कि 108 megapixel से daylight में फोटोस काफी अच्छी निकल कर आती है वैसे आपको यहाँ पर 3X lossless zoom का support भी देखने को मिल जाता है तो यह भी बहुत ही अच्छी बात है वहीं पर अगर हम बात करें video recording options की तो front और back दोनों ही camera से आपको यहाँ पर full HD की video recording का option मिल जाएगा up to 30fps हाँ तो दूस्तों बात कर लेते हैं आप performance की तो इस phone के अंदर आपको मिलता है 6NM-based Qualcomm Snapdragon 695 का chipset जो की Adreno 619 GPU के साथ में आता है और दूस्तों यह जो smartphone है यह on-2-2 पर लगबख 4,10,000 के आसपा स्कोर करता है तो performance आपको यहाँ पर decent मिल जाती है साथे साथ LPDDR4X की RAM और EFS 2.2 का आपको यहाँ पर storage भी दिया गया है तो performance में आपको यहाँ पर कोई खास दिक्कत नहीं आती पार उसकी बात करें तो back side में आपको यहाँ पर 5000 मेच की बैटर और 67 Watt की fast charging का support मिल जाता है charger box के अंदर और charging अले type C वाली port भी दी गई है वैसे अच्छी बात यह है कि यह smartphone से 30 minute के अंदर 0 से 80% तक charge हो जाएगा तो दूस्तों यह कमाल की बात है वहीं पर कुछ other features की बात करें तो side mounted fingerprint sensor, 3.5 mm का jack, dual stereo speakers, hybrid card का option और तो और भाई यह phone Android 13 पर आता है तो यह भी काफी अच्छी बात है साथी साथ यह phone up to 9 5G bands के साथ में आता है तो यह भी अच्छी बात है और अब बात कर लेते हैं pricing की दोस्तों और दोस्तों इस list का OnePlus का अगला smartphone है यह आपको काफी good looking, काफी अच्छे camera's और काफी अच्छी specification के साथ में मिलता है OnePlus का Nord CE2 देखा जाए तो यह phone भी काफी good looking phone है और अच्छी बात यह है कि इस phone के अंदर आपको मिलते है 6.43 इंचेस के एक compact size की Full HD Plus वाली AMOLED panel Corning Gorilla Glass 5 का prediction आपको मिल जाता है HDR10 Plus का certification भी दिया गया 800 needs की आपको यहाँ पर brightness मिल जाती है 90 Hz की refresh rate दी गई और 180 Hz की आपको यहाँ पर touch sampling rate मिल जाती है तो phone की display आपको यहाँ पर काफी अच्छी दी गई है Cameras की बात करें तो back side में आपको यहाँ पर मिलते हैं तीन camera जहाँ पर main camera लगवा 64 megapixel का 8 megapixel का ultrabite 2 megapixel का macro और 16 megapixel का selfie snapper तो दोस्तों यहाँ पर भी camera setup काफी अच्छा दिया गया है साथी साथ आपको यहाँ पर daylight में फोटोस भी काफी कमाल की मिल जाती है वैसे आपको यहाँ पर different modes बगएर भी देखने को मिल जाएंगे जैसे कि night mode बगएरा तो यह भी अच्छी बात है वहीं पर video output की बात करें तो back side में आपको यहाँ पर ultra HD की video recording का option मिलेगा अप्टू 30 fps और front से आप यहाँ पर full HD की video recording कर सकेंगे अप्टू 30 fps और अच्छी बात यह है कि दोनों साइट आपको यहाँ पर gyro EIS का feature भी मिल जाता है तो चलिए दोस्तों अब बढ़ते हैं performance की तरफ तो इस phone के अंदर आपको मिलता है 6NM base Miradek का Dimensity 900 का chipset जी यहां दोस्तो 920 और 900 लगबग same type के processor है थोड़ा मोड़ा changes आपको यहाँ पर देखने को मिलता है यह smartphone अंतितों पर लगबग 4,23,000 के आसपा स्कोर कर जाता है तो performance और gaming में आपको यहाँ पर कोई भी खास दिक्कत नहीं आती है वैसे इस phone के अंदर भी आपको LPDDR4X की RAM और EFS 2.2 अला storage दिया गया है तो performance में आपको यहाँ पर कोई दिक्कत नहीं आती वैसे powerhouse की बात करें तो phone के back side में आपको यहाँ पर 4500Ah की battery मिलेगी जहाँ पर 65W की charging का support दिया गया charger आपको box के अंदर मिल जाता है और charging के लिए type CRE port मिल जाती है चली बात कर लेते हैं अब यहाँ पर कुछ other features की तो दोस्तो इस phone के अंदर आपको मिलता है अंडर display फिंग अपिंड sensor 3.5 mm का jack दिया गया है single bottom firing speakers दिये गया है और अच्छी बात यह है कि आपको यहाँ पर dedicated slot भी दिया गया है और आँ दोस्तो यह smartphone भी Android 11 पर आता जाए और पे के अंदर तो आप चाहें तो इन में से कोई भी smartphone देख सकते हैं सभी के best buy links हमने नीचे discussion box में भी दे रखें तो आप एक बार उन्हें जरूर से check out कीजेगा और दोस्तो उमीद है आप सभी को आज की वीडियो पसंद आया होगी तो लाइक और शेर करने के साथ चैनल को सब्सक्राइब और घंटी बटन को दबाना बिलकुल मत भूलेगा तो चलिए मिलते हैं ऐसे एक और वीडियो में तब तक के लिए अपना ख्याल रखें धन्यबाद